8 संबर 2021 के यह order आने के बाद सभी GDS के मन में संसाय पाइदा कर दिया है सब्जेक्ट में था फॉर्मिंग आप डिपार्टमेंट आप पोस्ट पोस्टल असिस्टेंट सौर्टिंग असिस्टेंट रिकॉर्मेंट डूल 2021 यह order government of India, ministry of communication, department of post की तरफ से जारी किया गया था Hello friends, welcome to GP online classes YouTube channel आप सभी का एक बार हुना है, एक और नए वीडियो में स्वागत है वीडियो अच्छा लगेगा, वीडियो को लाइक कर दीजेगा आपके एक लाइक से हमें ऐसी और वीडियो बनाने का motivation मिलता है वीडियो को अपने सभी दोस्तों के सांथ, सभी GDS ग्रूप में, सभी Facebook ग्रूप में जहां से GDS की उड़े हुए हैं, सभी के सांथ सेर कर दीजेगा हमारी YouTube channel को आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो requirement rule से संबंदी जो भी order आएंगे उसके regarding update पाने के लिए YouTube channel को subscribe कर लिए ताकि update आपको सबसे पहले मिल सके ध्यान रखिए, यह order जब जारी किया गया था, उसी दिन मैंने एक वीडियो बनाया था वीडियो का link मैं आपको वीडियो के description में देदूँगा वहां से जाके उसके regarding वीडियो जो है एक बार देख लेना और ध्यान देना कि कौन-कौन से point जो है change होने वाले है इसके regarding जो है डिपार्टमेंट आप पोस्ट ने stakeholder से 30 दिन के अंदर इसके में comment मांगा था लेकिन काफी ज़दा समय बेतीत हो चुका है कौन-कौन से point change होने वाले है उसके regarding sort में एक बार बात कर लेते हो सकते हैं अभी हुआ नहीं है लेकिन उसके regarding further order आ गया है उसके regarding positive order आ गया है उसके response आ गया है GDS 2 PA is limit 40 year हो सकता है GDS 2 PA education qualification graduation हो सकता है या फिर GDS 2 PA service year 8 year हो सकता है तो ध्यान रखिए यह सारे चीजे हो सकती है इसके regarding आपके क्या विचार है होने चाहिए या नहीं होने चाहिए इसके नीचे हमें अपना विचार जो है comment box में जरूर बताईएगा यह order अभी government of India, ministry of communication, department of post की तरफ से revision of requirement rule postal assistant, sorting assistant लिखा हुआ है यह 3-3 2022 का यह order है DDG will hold meeting with representative federation to discuss revision of requirement rule, postal assistant, sorting assistant 15-3 2022 को 11 a.m. से लेके 1 p.m. के बीच में इसके बीच में discussion चलेगा और जो भी इसके regarding order आएगा सबसे पहले आपको GP online classes के YouTube channel पर मिलेगा ध्यान दखिए कि हो सकता है कि बदला हो जाए बड़े बदला हो जाए उसके लिए आप वीडियो के नीचे comment में बताइए क्या यह बदलाओ सही रहेगा या फिर बदलाओ नहीं रहेगा क्या GDS 2 PA education qualification 12 रहना चाहिए क्या GDS 2 PA is limit 30 रहना चाहिए या फिर GDS 2 PA service year 5 year रहना चाहिए आपके क्या विचार है या फिर आपकी क्या रहेए इसके रिगार्डिंग वीडियो के नीचे comment box में जलूर बताइएगा 15 तारीख को इसका order जो है निकल के आएगा जैसे यह order आता है हम आपको YouTube चैनल पर provide करा देंगे इसके लिए subscribe करना आपको बहुत जरूरी है ताकि आपडेट जो है आपको सबसे पहले मिल सके हमने उम्मीद करते हैं कि 15 तारीख को latest update निकल के आएगा 15-16 के बीच में तो उसको जदी से आप तक पुचाने का प्रयास करते है उम्मीद कर